नमस्कार, आम सहित आज अछंती भारत सरकार का वैदेशिक व्यापार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर। आज आम तांक सहित EXCLUSIVE साक्षात्कार करबा जेतेबेले से निर्वाचन चली एवं ओडिशा को आसीछंती, ओडिशा को नेकी देशर निर्वाचन को नेकी कौन रही तांकर अनुभव, कौन तांकर से चिंता करुछंती, से संपर्क में तांक सहित कथा हबा। जयशंकर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Argus News में। आप उड़ीसा में आए हैं तो मोदी जी का जो नारा है, बीजेपी का जो नारा है, आपकी बार 400 पार, तो आपको उड़ीसा में कैसा माहौल लग रहा है? 400 पार में उड़ीसा का कितना योगदान रहेगा?
देखिए, मुझे तो माहौल अच्छा ही लग रहा है और मुझे पूरा विश्वास है कि उड़ीसा की पब्लिक, उड़ीसा के वोटर्स जो हैं, मोदी जी के हाथ मजबूत करने के लिए दिल्ली भी अपने संसद में अपने प्रतिनिधि भेजेंगे और उनका ये भी निर्णय होगा कि यहाँ जो सरकार बने ये भाजपा की सरकार बने, ताकि उड़ीसा के डेवलपमेंट के लिए ये भी अच्छा होगा कि दोनों अलाइंड हो। तो मुझे लगता है माहौल बहुत अच्छा है।
जिसे प्राइम मिनिस्टर बोल चुके हैं, अमित शाह जी भी बोल चुके हैं, उड़ीसा प्राइड इस चुनाव का उड़ीसा में बीजेपी के लिए सबसे बड़ा मुद्दा होगा, तो आपको क्या लगता है?
देखिए, मैं लोगों को कहता हूँ कि उड़ीसा प्राइड जो है देश का प्राइड है, कि हमने देखा है कि जी ट्वेंटी के समय में कि प्रधानमंत्री को एक कहीं एक चॉइस लेना था कि दुनिया को क्या दिखाएं, और उन्होंने चुना कोणार्क, कोणार्क चक्र। और आपने देखा, तस्वीर देखा कि जो भी लीडर्स जिनसे भी वो मिले वो कोणार्क चक्र उनके पीछे था।
जी, जी।
तो मोदी जी भी पहचानते हैं, भाजपा भी पहचानती है कि उड़ीसा प्राइड क्या होती है। तो हमें लगता है कि ऐसा स्टेट जहाँ के लोग इतने टैलेंटेड हैं, इतने स्किल्ड हैं, यहाँ जितनी नेचुरल रिसोर्सेस है, अगर यहाँ ठीक रिप्रेजेंटेटिव, यहीं के रिप्रेजेंटेटिव जिनको इस सोसाइटी की समझ है, ऐसे लोग यहाँ लीडरशिप दें तो यहाँ इस स्टेट का फ्यूचर जो है बिल्कुल बदल सकता है।
जैसे हम सुने कि आप बता रहे थे अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और मोदी जी भी बता रहे थे, उड़ीसा के पास, पास इतने सारे संसाधन हैं, खनिज से लेके जल से लेके वो, वो टूरिज्म के लिए भी बहुत सारा पोटेंशियल है, लेकिन यहाँ 25 साल तक एक ही पार्टी का गवर्नमेंट चल रहा है, एक ही चीफ मिनिस्टर है। लोग बोलते हैं कि एक परसेप्शन है कि अगर स्थिर सरकार होगा तो स्टेट का, देश का डेवलपमेंट होगा, लेकिन उड़ीसा में क्यों नहीं हुआ वो संसाधन का यूज की?
देखिए, स्थिरता की डेफिनेटली स्थिरता तो ज़रूरत होती है, स्थिरता के साथ ऊर्जा की ज़रूरत भी होती है कि ये नहीं कि खाली स्थिरता से चले चलते जाएं, कि स्टेट गवर्नमेंट में कमिटमेंट होना चाहिए, विजन होना चाहिए, जैसे मैंने कहा ऊर्जा, एनर्जी होना चाहिए।
कोई करप्शन नहीं होना चाहिए कि हम तो तभी तभी आगे बढ़ सकती है। और अगर आप बाकी राज्यों की तुलना में देखें, जैसे आपने कहा कि बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं बिल्कुल मानता हूँ, पर आप देखिए यहाँ पानी का इतना बड़ा विषय, आप यहाँ की सिंचाई का अगर रिकॉर्ड देखेंगे, जैसे मैं गुजरात का एमपी हूँ, मैं गुजरात में देखता हूँ कि वहाँ जो है कितना उसका इम्पैक्ट हुआ है, वही प्रोग्राम कितना कम हुआ है यहाँ।
जी।
तो यहाँ जब सेंट्रल गवर्नमेंट से उड़ीसा को फुल सपोर्ट मिलता है, पर उसका उपयोग करना, जैसे यहाँ आयुष्मान भारत चला नहीं। अब आप जानते हैं कि वहाँ देश भर में भाजपा ने ये कम, मोदी की गारंटी है कि 70 साल से बड़े उम्र के लोगों को फ्री हेल्थ ट्रीटमेंट मिलेगा, तो उड़ीसा के लोगों को हम इससे बाहर क्यों रखें? तो मैं कहूँगा कि यहाँ हमें एक ऐस, ऐसी सरकार चाहिए जो दिल्ली के साथ अलाइंड हो, जो भाजपा की सरकार हो, जिसमें वो एनर्जी हो, जिसमें वो कमिटमेंट हो, और जो और जो जो पूरे देश में जो परिवर्तन जो हो रहा है उतना कम से कम उतना परिवर्तन हम चाहते हैं उड़ीसा में, यहाँ तो ज़्यादा होना चाहिए।
जी, यहाँ का जो शासक दल है बीजू जनता दल, उसका कहना है कि नवीन इंजन काफ़ी है, डबल इंजन जरूरत नहीं है।
साहब ऐसा है, आप देखिए रिसोर्सेज कहाँ से आती हैं, आप जानते हैं दिल्ली से कितना सपोर्ट यहाँ मिला है। यहाँ जो राज्य सरकार जो करती हैं वो दिल्ली के जो दिल्ली से जो सपोर्ट जो मिलता है उसका उपयोग करती, पर अगर यहाँ उतनी क्षमता नहीं है, या जैसे मैंने कहा उतनी प्रतिबद्धता नहीं है, उतनी ऊर्जा ऊर्जा नहीं है, तो फिर आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेगा
जी, अभी जो हम देखेंगे पूरा देश में दो फेज का चुनाव वोटिंग हो चुका है, तो एक ऐसा नैरेटिव चल रहा है कि जैसे पिछले बार से कम परसेंटेज का वोट हुआ तो ये गवर्नमेंट के खिलाफ जा रहा है।
ना। नैरेटिव चल नहीं रहा, नैरेटिव चला लोग चला रहे हैं, कुछ लोग चला रहे हैं, पर मुझे लगता है कि इसमें जो मेरी जो ग्राउंड फीडबैक जो है कि मुझे लगता है कि कहीं देखिए कहीं वोट कम पड़े हुए हैं, कहीं ज़्यादा पड़े, तो ओवरऑल आप देखेंगे पूरे देश में अगर आप आज जो मूड देखेंगे ना, मूड जो है वो मोदी की गारंटी की मूड है।
जी जी। जी।
लोग जो हैं 10 साल जो परिवर्तन जो आया है उस ट्रैक रिकॉर्ड पर वो वोट देंगे।
जी।
ये नहीं है कि कुछ शब्द हैं, कोई आश्वासन है, उन्होंने कह दिया अच्छा चलिए उन्होंने ये भाषण दे दिया उसके कारण हम वोट देंगे। लोग देखते हैं कि उनके जीवन में परिवर्तन क्या आया है, और वो देखेंगे कि राशन कहाँ से आया है, बिजली, पानी, सड़क, घर, जैसे मैंने कहा हेल्थ, एजुकेशन। जब लोग बाहर जाते हैं, उड़ीसा से लोग बाहर भी जाते हैं, मोदी की गारंटी बाहर भी चलती है, देश के बाहर चलती, कोई संकट में फंस जाए, खाड़ी में किसी को कोई तकलीफ आए तो मोदी की फंड जो है वही लाती है वापस। तो मैं कहूँगा कि लोग देखिए, लोग लोग जो हैं बहुत समझदार लोग हैं हमारे देश में, वो देखेंगे कि कौन क्या करता है, किसकी डिलीवरी क्या हुई है, किसके वायदे जो हैं, कौन सा क्रेडिबल है, कौन सा नहीं है।
जैसे आप बता रहे थे, आप तो विदेश मंत्री हैं, तो आपसे एक जानना चाहेंगे, उड़ीसा के लोग जानना चाहेंगे, जब यूक्रेन का टेंशन शुरू हुआ, यहाँ से भी बहुत सारे स्टूडेंट्स थे जो यूक्रेन में चले गए थे एमबीबीएस करने के लिए, तो मोदी सरकार का जो ऑपरेशन चला था उन्हें निकाल कर ले आए सुरक्षित।
हाँ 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 हाँ।
लेकिन यहाँ पर एक ऐसा माहौल बनाया गया कि जो बच्चे आए तो ये स्टेट गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था, स्टेट गवर्नमेंट के कारण आए, नवीन जी का इनिशिएटिव था।
अरे साहब ये बताइए मुझे, वापस कैसे आए? फ्लाइट में आए ना? फ्लाइट किसने भेजा? मोदी जी ने भेजा ना? कितने फ्लाइट भेजे? नब्बे फ्लाइट भेजे। किसको भेजा? एयर इंडिया और इंडियन एयरफोर्स। यहाँ के नवीन बाबू ने तो नहीं भेजा ना, ये मोदी जी ने भेजा। वहाँ क्या हुआ? राजदूतावासों ने उनको हेल्प किया। वहाँ पांच मंत्रियों की मीटिंग ड्यूटी लगी। वहाँ कौन से मंत्री थे? राज्य मंत्री नहीं थे ना, केंद्र मंत्री थे। तो देखिए ऐसे अफवाहें फैली जाती हैं, पर मुझे लगता है लोगों को पता है, ऐसे ऐसे आप लोगों को गुमराह नहीं कर पाओगे।
सर और एक चीज़ जानना चाहेंगे, आप तो ब्यूरोक्रेट थे, उससे आप अभी विदेश मंत्री बने हुए, आखिर सवाल आपसे ले लेंगे।
हम्म।
यहाँ पर ये आपके पार्टी का ये आरोप है कि यहाँ पर एक ब्यूरोक्रेटिक गवर्नमेंट चल रहा है, यहाँ जो चुने हुए प्रतिनिधि है उनका बोल नहीं चलता, ब्यूरोक्रेट्स का शासन चलाते हैं। तो आपको क्या मानना है, अगर ब्यूरोक्रेट शासन चलाएंगे तो ये देश के लिए, राज्य के लिए कितना अच्छा होगा?
देखिए, हम जो हैं डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में कौन चलाता है? जनप्रतिनिधि चलाते, ब्यूरोक्रेसी नहीं चलाते। ब्यूरोक्रेसी इम्प्लीमेंट करते। हाँ, मैं ब्यूरोक्रेट था। जब मैं ब्यूरोक्रेट था मुझे पता था कि मेरी सीमा क्या है। मेरे मंत्री थे, सुषमा जी मेरी मंत्री थी पिछले सरकार में, उनके पहले और भी मंत्री थे। तो ब्यूरोक्रेट जो है उसका उसका फ़र्ज जो है इम्प्लीमेंटेशन का है। जो डिसाइड करते हैं डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में, वो पॉलिटिकल लीडरशिप डिसाइड करते, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स डिसाइड करते। तो ब्यूरोक्रेसी को अपनी जगह, पॉलिटिशियन और पॉलिटिकल लीडरशिप को अपनी जगह, दोनों जानना चाहिए, एक दूसरे को मिक्सअप नहीं करना चाहिए।
सर, आखिरी बात, साउथ में इस बार कमल खिलेगा और जो ये था कि बीजेपी एक नॉर्थ इंडियन पार्टी है, तमिलनाडु, केरल, बाकी जगह पर
जरूर खिलेगा, देखिए जरूर खिलेगा, विश्वास करिए, आप देखेंगे जून चार को जरूर कमल खिलेगा।
आप एक इसे सनसनीखेज एक खुलासे किए कुछ दिन पहले कच्ची थीबू को लेकर, जो देशवासियों को पता नहीं था कि कांग्रेस गवर्नमेंट के समय ऐसा भी एक हुआ था, तो उसका इम्पैक्ट आपको क्या लगता है खासकर तमिलनाडु में?
नहीं देखिए, ये, ये मुझे लगता है कि तमिलनाडु की पब्लिक जैसे पूरे भारत में पहचानेगी कि मोदी की गारंटी की शक्ति क्या है, कि उस पर विश्वास करेगी और इस चुनाव में आपको इसका रिजल्ट आपको ज़रूर दिखा देगा।
जयशंकर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ଆମ ସହିତ ଥିଲେ ଡକ୍ଟର ଏସ୍ ଜୟଶଙ୍କର, ବୈଦେଶିକ ବ୍ୟାପାର ମନ୍ତ୍ରୀ। ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ସାକ୍ଷାତକାର କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଏଥର ମୋଦିଙ୍କ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି କେବଳ ଭାରତ ନୁହେଁ, ଓଡ଼ିଶାରେ ମଧ୍ୟ କାମ କରିବ ଏବଂ ଡବଲ ଇଞ୍ଜିନ୍ ସରକାର ମଧ୍ୟ ବନିବ।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।